Friends, welcome to my channel home is cooking. Fully fully नरम रोटी किसे खाना नहीं पसंद, पर रोटियाँ हार्ड हो जाता है, नरम बिल्कुल भी नहीं बनता है। और आज हम ऐसे ट्रिक से रोटियाँ बनाएंगे ना, जैसे कि आपकी रोटी हमेशा फुली फुली भी बनेगी और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी। इसे बनाने के लिए ना आपको गर्म पानी की ज़रूरत है, ना ही ज़्यादा गूंथने की ज़रूरत है, कोई भी किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। सिंपली हम बनाएंगे पर कुछ टेक्निक और ट्रिक के साथ। यहाँ पर हाफ के जी आटा ले रही हूँ और इसमें अब हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। किसी के प्रकार की चीज़ के मैं यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, ना तेल ना गर्म पानी, कुछ भी नहीं। सिंपली पानी डालकर, थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट डो बना लेते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है ना दोस्तों, please like share and subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना। रोटियां गूंथने के बाद ये ध्यान रखिए, एक बार में ज़्यादा पानी बिल्कुल मत डालना, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। हथेली के ऊपरी हिस्से से ही हम इसे अच्छे से गूंथ लेते हैं। इसे क्या होगा ना, हमारा रोटी बहुत अच्छे से गूंथ जाएगा, यानी कि आटा बहुत अच्छे से गूंथ जाएगा, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। आप हमारा डो देख सकते हो, ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए कवर करके रेस्ट पे छोड़ लेते हैं। उसके बाद हम कुछ इस तरह से छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे। रोटी जितनी पतली बनेगी ना उतनी ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा, इसीलिए हम इस तरह से छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेते हैं। अब हमारा लोइयाँ बिल्कुल रेडी है। अब हम चलते हैं बेलने के प्रोसीजर में। अब हम एक लोई ले लेंगे, ऊपर की तरफ थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क लेते हैं और बहुत ही हल्के हाथों से हम रोटियों को राउंड राउंड शेप में बेल लेंगे। हम तब तक बेलेंगे जब तक कि हमारा रोटी चारों तरफ से पतला ना हो जाए। जिनके घर बहुत ज़्यादा रोटियां बनता है ना, वो एक एक करके रोटी नहीं सेक पाते हैं और उनकी रोटियां बहुत हार्ड बन जाता है। पर आज मैं बताऊंगी आप एक बार में ज़्यादा रोटी सेक सकते हो, वो भी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट। तो चलते हैं सेकने के लिए। मैं यहाँ पर तवा ले रही हूँ और इसे हम अच्छे से हीट कर लेंगे। उसके बाद हम एक रोटी को डालेंगे। रोटी को डालने के एक मिनट बाद हम इसे पलट देते हैं। अगर आप तवे पर रोटी को ज़्यादा सेकेंगे ना, रोटी बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं बनेगा। अब थोड़ी देर बाद जब थोड़ा थोड़ा बबल्स आए ना, उसे निकालने के बाद आप इस तरह से सेक सकते हो। अगर आपका घर ज़्यादा रोटियां बनता है ना, आप एक एक करके तो रोटी नहीं सेक पाओगे, इससे बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। पर आप एक बार में एक, दो, तीन, चार, पाँच जितनी भी रोटी चाहे ना सेक सकते हो, वो भी बिल्कुल सॉफ्ट और फुली फुली। तो चलते हैं बनाते हैं, उसी प्रोसीजर को भी देख लेते हैं। आप एक बार जितने चाहे उतना भी रोटी बना सकते हो। तो चलते हैं बनाने के लिए।
मैं यहाँ पर आयरन तवा ले रही हूँ, यानी कि लोहे की तवा। इससे क्या होता है ना, रोटी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। के बाद एक रोटी डालेंगे, उसके बाद हम तीस सेकेंड के बाद इसे पलट देंगे। रोटियों को हम तवा में बिल्कुल ज़्यादा वक्त के लिए नहीं सेकेंगे, इससे क्या होगा ना, हमारा रोटियाँ बिल्कुल सॉफ्ट नहीं बनेगा। इसीलिए हम एक रोटी डालकर इसे पलट कर दूसरा रोटी डाल देंगे, फिर इसे पलट कर और एक रोटी डाल देंगे। इस तरह से बहुत ही कम हम तवा में इसे सेकेंगे। ध्यान रखिए, हमेशा रोटी बनाने के बाद गैस का फ्लेम हाई रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो रोटी उतना सॉफ्ट नहीं बनेगा, कि इतना फुली फुली ही भी नहीं बनेगा। आप देख सकते हो मेरी रोटी किस तरह से फूल रहा है, उतना भी सॉफ्ट बना था। पहले आप तवा को अच्छे से हीट कर लेना, उसके बाद इसमें एक रोटी डाल देना। तीस सेकेंड बाद आप इसे पलट दीजिए। आप देख सकते हो कितने हल्के हल्के रोटी सेक चुका है। उसके बाद ही आप तुरंत गैस के फ्लेम पे इसे रखकर इसे सेक लेंगे अच्छे से, जिससे कि इसे रोटी फुली फुली ही बने और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। इस तरह अगर आप बनाएंगे, कोई गर्म पानी की ज़रूरत नहीं, कोई तेल की ज़रूरत नहीं, इसे कुछ भी नहीं होगा। इसे आप बहुत आसान से बहुत अच्छा रोटी बना सकते हो। अब आपका रोटी बन चुका है, तो चलते हैं सर्व करने के लिए। आप देख सकते हो मेरा रोटी कितना अच्छा, कितना गोल, कितना नरम बना है। Thanks for watching my channel.